हेलो बच्चों, very very good morning to all of you. तो कैसे हैं आप लोग? बहुत अच्छे। तो चलिए सिलसिला स्टार्ट रहेगा, सिलसिला में कमी आने वाला नहीं है, ये आपका कंटिन्यू चलता रहेगा। कैसा प्रिपरेशन चल रहा है आप लोग का? बिल्कुल डिले कर नहीं करना है, आराम आराम से स्लोली स्लोली चलेंगे। अभी तक जो बीता वो भी बहुत अच्छा बीता है, जो बीतेगा वो भी बहुत अच्छा बीतेगा, यानी भूत अच्छा होगा, भविष्य भी अच्छा होगा, लेकिन ये दोनों तब अच्छा होगा जब हमारा वर्तमान बहुत अच्छा होगा। नहीं, जब हमारा वर्तमान बहुत अच्छा होगा तो सब चीज़ अच्छे ही होंगे, कोई डाउट नहीं है। तो टारगेट polytechnic का सीरीज में अभी तक कंटिन्यू हम लोग आगे बढ़ रहे थे और उसमें इससे पहले आपको Chemistry का लेक्चर दिया गया था, then after आपको मैथ का लेक्चर दिया गया और कंटिन्यू आपका मॉडल पेपर और महाभारत का दौर अभी जारी है और ये आपका तब तक चलता रहेगा जब तक आपका एग्जामिनेशन नहीं हो जाता है। तो चलिए एक बहुत ही छोटा सा और खूबसूरत सा लेक्चर आपके बीच हम Physics का लेके आए हैं, जिसमें एक से एक आपका बहुत गजब गजब टाइप का क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन से देखो बेटा, आपका सिलेबस तो बहुत कम है, लेकिन उसी में घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछता है, घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछता है, नचा नचा के क्वेश्चन पूछता है, बहुत ज़्यादा तगमा दिखाता है आपको, बहुत ज़्यादा जो है ख्वाब दिखाता है, दिन में तारा दिखाता है तुम लोग को। क्वेश्चन घुमा घुमा के, कॉन्सेप्ट आपके पास अच्छा होगा, थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट अच्छा होंगे, कैलकुलेशन पर पकड़ होगा, तो कोई नहीं रोक सकता है, कोई नहीं रोक सकता है। मारा भी है बच्चा, 400 प्लस में गया है, 450 में 400 प्लस आ गया, क्या कम आ गया भाई? 7 8 70 75 80 क्वेश्चन बच्चे अगर सही करके आ गए तो कम नहीं है, कम नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का एक छोटा सा खूबसूरत सा लेक्चर हमारा Physics का होगा। क्या कहता है पहला क्वेश्चन कि यदि दो राशियों का परस्पर ग्राफ सरल रेखा हो तो, तो बेटा सरल रेखा ग्राफ कब आएगा? जैसे मान लो ये x ले लिए और इधर y ले लिए, अब दो राशि कुछ भी ले लो, कुछ भी ले लो, हम एक तरफ ले लेते हैं, हम एक तरफ डिस्प्लेसमेंट को ले लेते हैं, एक तरफ टाइम को ले लेते हैं। अब इसका ग्राफ डिस्प्लेसमेंट विस्थापन और समय का सरल रेखा आएगा। तो यहाँ पर अगर पहला सेकेंड का चर्चा करें तो पहला सेकेंड में एक मीटर मान लेते हैं, ये आपका मीटर में ले रहे हैं और ये आपका सेकेंड में ले रहे हैं। दूसरा लेंगे तो क्या होगा, टू, दूसरा सेकेंड में दो मीटर, तीसरा सेकेंड में तीन मीटर, चौथा सेकेंड में चार मीटर आएगा। तो यही सरल रेखा, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन, ऐसा ही ग्राफ आएगा। तो क्या कहता है कि यदि दो राशियों का परस्पर ग्राफ जो हमारे पास आएगा वो आपको सरल रेखा होगा, तो राशियां क्या होगा? तो राशियां बेटा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। एक सेकेंड में एक मीटर, अगला एक सेकेंड में एक मीटर यानी दो सेकेंड में दो मीटर, तीन सेकेंड में तीन मीटर, चार सेकेंड में चार मीटर, यानी आपका ये हो गया कि यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टाइम के है। डिस्प्लेसमेंट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टाइम है, जो आपके वेलोसिटी को दिखा रहा है। तो ये आपका क्या होगा, तो अनुत्क्रमानुपाती होगा। क्या होगा? अनुत्क्रमानुपाती होगा, व्युत्क्रमानुपाती नहीं होगा। तो ये आपको पहला नंबर क्वेश्चन था, बहुत ही आसान क्वेश्चन था, लेकिन सेंस लगाना था। इसमें कॉन्सेप्ट क्या लगाना था? सेंस लगाना था। ऐसा भी क्वेश्चन पूछता है क्या? पहला दूसरा में ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछता है। आज तक बनाया तुम लोग दसवां तक, बताओ तो ऐसा क्वेश्चन कभी बनाया था? polytechnic में क्वेश्चन पूछा है क्या? तो ऐसे दिमाग में रखना है, बिल्कुल घबराना नहीं है, अचेत मत होना है, बिल्कुल पैसेंस लेके काम करना है। और लास्ट समय में बेटा धैर्य ही काम आता है। सबसे महामंत्र और मूल मंत्र जो होता है अंतिम समय में किसी भी चीज, किसी भी चुनौतियों को, चुनौतियों के सामना करने का, तो वो हमारा पैसेंस होता है, वो हमारा धैर्य होता है, वो हमारा सब्र होता है, जो करना सीखना चाहिए सबको किसी भी मुकाम को हासिल करने के लिए। एक बार और, जो भी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, मैं बार-बार कहता हूं कि आप लोग हमारे मनोबल को बढ़ाइए, नहीं बढ़ाइएगा हम काफ़ी मेहनत करते हैं, एक बोर्ड एक बच्चे के लिए भी हम वर्क करेंगे, लेकिन कब? जब बच्चा हमको पूरा सपोर्ट करेगा तब, ठीक है। तो ये तो आपको करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करना, कमेंट करना, ये सब मत भूलिए। अगर ये सब भूल जाइएगा तो दिक्कत है। और भी कंटेंट, बहुत तरह के कंटेंट आप देख रहे होंगे, एटॉमिक स्ट्रक्चर का कंटेंट देना शुरू कर दिए हैं, बहुत सारे कंटेंट हमारे फैकल्टी भी अब धीरे-धीरे सब अगले मंथ से रेगुलेट हो जाएंगे, तो सारे प्रोवाइड करेंगे, तो सबका आनंद आपको उठाना है। तो बिल्कुल आनंद उठाइए, लेकिन चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए तो क्या जाता है यार, मार दो ना, क्या जाता है, मार दो, एक लाइक करो, सब्सक्राइब करो, अब शेयर भी कीजिएगा। बहुत सारे कंटेंट हमारे पास आ गए हैं, किसी को बताइए, बताने से क्या होगा? मान लीजिए बताइएगा, हो ना हो, लाइक करना, सब्सक्राइब करना वो उसकी मर्जी है, समझ में तो आएगा क्या हो रहा है। तो चलिए अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है कि पाँच और बारह यानी फाइव और ट्वेल्व मात्रक वाली दो सदिश राशियां है। सदिश राशियां यानी वेक्टर क्वांटिटी है जिसके पास मैग्नीट्यूड भी होगा, डायरेक्शन भी होगा। लेकिन हमारे पास जो चर्चा किया गया है वो मैग्नीट्यूड का किया गया। किसका किया गया है चर्चा? मैग्नीट्यूड का किया गया है, डायरेक्शन का चर्चा इसमें नहीं किया गया है, ठीक है। आगे कहीं हो, दो सदिश राशियां है यानी बेटा वेक्टर क्वांटिटी है, वेक्टर और इसका मतलब क्वांटिटी, यानी या क्या क्या दिया हुआ है, वेक्टर क्वांटिटी दिया हुआ है, ठीक है। परिमाणी सदिश का मान होगा जब वे एक दूसरे पर समकोणिक यानी परपेंडिकुलर दिशा में क्रियाशील है। अब डायरेक्शन भी दे दिया तो कहता है कि आपका दोनों परपेंडिकुलर है, तो एक आपका 5 यूनिट है और एक आपका कितना है, 12 यूनिट है। एक आपका 5 यूनिट है, दूसरा आपका 12 यूनिट है। तो पूछ रहा है कि दोनों का जो होगा वो क्रियाशील समकोण एक दूसरे पर होगा, तो दोनों का परिमापिक क्या होगा। तो इसका अगर मान लीजिए कि इसका डायरेक्शन ये है और इसका डायरेक्शन ये है, तो head tail gives the resultant of the vector, नहीं तो इसका डायरेक्शन ये, इसका डायरेक्शन ये, तो रिजल्टेंट हमारा क्या हो जाएगा, ये आर हो जाएगा। अब ये जो आर आपको दिखाई दे रहा है, ये जो आर आपको दिखाई दे रहा है, ये आर आपको क्या बताएगा, सो देखिएगा, ऐसा नहीं होगा, ये डायरेक्शन ऐसा होगा, head tail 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 head head gives the resultant of the vector. तो टेल टेल हेड हेड यानी क्या, ऐसे 5 यूनिट इधर चला और देन आफ्टर इधर चला, ऐसे डायरेक्शन होगा। अब ध्यान से देखिएगा, और इसका डायरेक्शन ऐसे हो जाएगा, यानी यहाँ पर टेल टेल और यहाँ पर हेड हेड, तो tail tail head head gives the resultant of the vector. Tail tail head head जो है वो आपको किसी भी सदिश के परिमाण को दिखाने, यानी परिमाणविक परिमाण को दिखाने का काम करता है। तो यही आपका आर का मैग्नीट्यूड पूछ रहा है। तो बेटा आर का जो मैग्नीट्यूड हो जाएगा यहाँ पर वो क्या हो जाएगा, तो 12 का स्क्वायर आप प्लस 5 का स्क्वायर बी सिंपल। अब कर दीजिए तो 12 का स्क्वायर 144, अब 5 का स्क्वायर 25, अब कितना आ गया 169 आ गया। 169 क्या हो गया, 13 इंटू 13 कितना आ गया, 13 यूनिट। कितना आ गया, 13 यूनिट है ऑप्शन, बिल्कुल है। ये आपका C is the correct option. तो ये भी आपका बहुत ही बेहतरीन और छोटा सा खूबसूरत सा बहुत अच्छा सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है विराम से चलकर, विराम यानी क्या, आराम अवस्था में, विराम से चलकर यानी क्या, शुरू में स्पीड उसका क्या है, जीरो, ठीक है, चलकर एक ट्रेन 2 मीटर पर सेकेंड के स्क्वायर से, यानी एक्सेलरेशन इसका 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है, से चलकर एक समान त्वरण से 1 मिनट में, एक समान त्वरण से, यानी यही इसका स्पीड एक्सेलरेशन है, बिल्कुल एक्सेलरेशन में परिवर्तन नहीं हो रहा है, 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के रफ्तार से ही चल रहा है, ना बढ़ रहा है, एक्सेलरेटर को ऐंठ रहा है, ना घटा रहा है, ना बढ़ा रहा है, ना घटा रहा है, ना बढ़ा रहा है, ना घटा रहा है, ठीक है। इसी से 1 मिनट, तो टाइम आपका कितना दिया हुआ है, 1 मिनट मीन्स क्या, कितना, 60 सेकेंड, ऊपर सेकेंड था तो नीचे भी सेकेंड में था। इतने समय में ट्रेन द्वारा तय की गई दूरी क्या होगा, यानी 40 सेकेंड में कोई विराम अवस्था से ट्रेन 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के एक्सेलरेशन से चलता है तो 1 मिनट में कितना दूरी तय कर लेगा, वही आपको पूछा जा रहा है। तो हमारे पास एस निकालना है। हम फार्मूला क्या जानते हैं, हम जानते हैं एस बराबर यू टी आप plus half A T square लगा दीजिए। तो यू टी यानी यू आपका 0, तो टी लगाने की आवश्यकता नहीं है यहाँ। वन बाई टू ए आपका 2 दिया हुआ है, एक्सेलरेशन कितना 60 सेकेंड है, टाइम स्क्वायर, टू से टू कट गया, ये जीरो हो गया, यानी छत्तीस सौ मीटर तो ट्रेन चलेगा। कितना चलेगा? छत्तीस सौ मीटर आपका ट्रेन कवर कर लेगा। कितना कर लेगा? छत्तीस सौ मीटर। ये भी आपका बहुत ही आसान क्वेश्चन था, छोटा था, देखन में छोटा लागे घाव करे गंभीर, जानता होगा, ठीक है। तो छोटा जो होता है वो डेंजरस होता है, बशर्ते कि समझ में आ गया तो कोई बात नहीं है। अब देखिए क्या कहता है कि निम्नलिखित में किस समूह की सभी राशियां सदिश है, यानी टोटल का टोटल राशि वेक्टर क्वांटिटी है, टोटल का टोटल राशि वेक्टर क्वांटिटी है। अब बेटा कार्य क्या है, तो कार्य आपका वेक्टर क्वांटिटी है, एनर्जी वेक्टर क्वांटिटी है नहीं है, बल वेक्टर क्वांटिटी है, तो इसमें दो गो हुआ एगो नहीं हुआ तो ये ऑप्शन गलत हो गया, ठीक है। अब आपका दिया हुआ है चाल, चाल आपका स्केलर क्वांटिटी है, त्वरण आपका वेक्टर क्वांटिटी है, वेग आपका वेक्टर क्वांटिटी है, स्पीड आपका स्केलर क्वांटिटी है, तो ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। अब ऊष्मा कहता है, ऊष्मा, प्रकाश और विद्युत, ये तीनों का तीनों आपका क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। अब आपका हाँ वेग यानी क्या, वेलोसिटी, वेलोसिटी बराबर डिस्प्लेसमेंट बटा टाइम, ये भी आपका क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है। एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन बराबर वेलोसिटी बटा टाइम, वेलोसिटी बराबर क्या, डिस्प्लेसमेंट बटा टाइम, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्वांटिटी। और क्या ये आपका फोर्स, तो फोर्स बराबर क्या, मास गुने एक्सेलरेशन, तो मास तो स्केलर होता है, वेक्टर क्या हो जाएगा, ये we by T हो जाएगा, तो एम एस और बट्टा क्या टी स्क्वायर, यानी सब में वेलोसिटी है, सब में क्या है, वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट है, तो डिस्प्लेसमेंट सब में है, यानी कौन सा ऑप्शन होगा, C is the correct option. तो सी आप में तीनों का तीनों राशि जो है वो आपको क्या दिया गया है, सी का तीनों का तीनों राशि सदिश है, तीनों का तीनों राशि क्या है, बिल्कुल आपको सदिश दिया गया है, सी कहते हैं सी ऑप्शन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या कहता है कि 24 न्यूटन का, 24 न्यूटन का कोई फोर्स किसी वस्तु पर लगकर 12 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर एक्सेलरेशन को जनरेट करता है, दूसरा 6 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर एक्सेलरेशन को जनरेट करता है। तो कहता है यदि दोनों वस्तुओं को साथ बांध दी जाए तो उस पर कितना बल करेगा। तो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, आपका फोर्स कितना दिया है भाई, तो बल कितना है, तो 24 न्यूटन दिया हुआ है। वस्तु नंबर वन जिसका मास एम वन है उस पर एक्सेलरेशन ए वन जो लगता है वो कितना लगता है, तो 12 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ए टू जो लग रहा है वो कितना लग रहा है, तो 6 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ये अलग अलग है, तो एम वन निकाल लो, तो एम वन बराबर क्या होगा, एफ बट्टा ए वन, एफ बट्टा ए वन, तो एफ कितना है ट्वेंटी फोर, ए वन कितना है तो बारह, कट के कितना आ गया तो टू, तो टू क्या आ गया के जी, टू के जी आ गया, ठीक है। एम टू निकाल लीजिए, तो एम टू बराबर क्या होगा, एफ बट्टा ए टू, एफ बटा ए टू। तो एफ कितना है चौबीस, ए टू कितना है, तो ए टू आपका कितना दिया गया है छः, तो ए टू छः हो गया, तो सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर, यानी कितना के जी, फोर के जी। अब टोटल मास कितना हो गया, दोनों को एक साथ जोड़ देंगे तो दोनों का मास जुड़ जाएगा, M one plus M two यानी two plus four K G, it means कितना के जी हो गया, तो छः के जी हो गया। ठीक है, अब कितना के जी आ गया, छः के जी। अब इस पर पूछ रहा है एक्सेलरेशन कितना लगेगा, तो हम मान लेते हैं कि ए निकालना है, तो ए बराबर क्या होगा, एफ बट्टा M one plus M two. F कितना है twenty four, M one plus M two कितना है छः, तो कितना हो गया फोर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। दोनों को एक साथ बांध दीजिएगा तो कितना लगेगा, चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का एक्सेलरेशन आपको लगेगा। ये भी ऐसे क्वेश्चंस भी हम लोग पहले भी किए हैं, ऐसा क्वेश्चंस आज भी कर रहे हैं, तो बहुत ही आसान कॉन्सेप्ट है, घबराने की आवश्यकता नहीं, बिल्कुल संयम से आराम से करते जाएंगे, कहीं कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। बेसिक बेसिक सारे कॉन्सेप्ट बेटा हम लोग सीख चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि गतिज घर्षण, यानी गतिज घर्षण काइनेटिक फ्रिक्शन और चरम फ्रिक्शन बल, चरम फ्रिक्शन बल यानी स्टैटिक फ्रिक्शन और काइनेटिक फ्रिक्शन। तो काइनेटिक फ्रिक्शन बल चरण फ्रिक्शन बल से छोटा होगा या बड़ा होगा, तो काइनेटिक फ्रिक्शन बल जो होगा चरण फ्रिक्शन बल से बेटा क्या होगा, छोटा होगा। चरण फ्रिक्शन बल से क्या होगा, छोटा होगा। बस ये दिमाग में रखना है। अब देखिए क्या कहता है कि न्यूटन के गति के तीसरे नियम के अनुसार क्रिया तथा प्रतिक्रिया से संबंध बल। न्यूटन तीन गो नियम दिया था, न्यूटन मोशन में तीन नियम को दिया था। कौन? तो पहला नियम दिया था इनर्शिया का नियम। पहला नियम किसका नियम था? इनर्शिया का नियम था। वो इनर्शिया का नियम क्या कहता है कि वस्तु जिस अवस्था में रहता है उस अवस्था को कायम रखना चाहता है, उसमें परिवर्तन नहीं होता है। जैसे हम यहाँ खड़े हैं, कोई आके पीछे से धक्का देगा तो हम ऐसे झुकेंगे, फिर हम ऐसे ही आएंगे, फिर हम ऐसे ही आएंगे और अपने आप को मेंटेन करने का कोशिश करेंगे। दूसरा नियम किसका है? तो संवेग का नियम है, मास गुने वेलोसिटी का नियम है। टोटल मोमेंटम क्या होता है? कंजर्व होता है। यानी एक छोटा सा गोली भी अगर किसी को मार दीजिएगा तो मास उसका डेढ़ सौ ग्राम होता है, वेलोसिटी इतना ज़्यादा हो कि मोमेंटम ज़्यादा होगा तो आदमी मर जाएगा। ठीक है। दूसरा यह है कि ट्रेन से मच्छर अगर टकरा जाता है, ट्रेन से मच्छर टकराएगा तो मच्छर ऐसे ही मर जाएगा। काहे मर जाएगा? मोमेंटम ज़्यादा होगा। मच्छर का स्पीड ज़्यादा हो सकता है, ट्रेन का स्पीड कम है, लेकिन मास बहुत ज़्यादा है तो वो क्या हो जाएगा? मर जाएगा। मोमेंटम संवेग बढ़ने के कारण ऐसा देखने को मिलता है। और तीसरा नियम कहता है every action has equal and opposite reaction. प्रत्येक क्रिया का एक विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होता है, प्रत्येक क्रिया का विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होता है। तो क्रिया और प्रतिक्रिया होने के लिए कम से कम दो वस्तु की आवश्यकता है। हम किसी को मारेंगे, हम जैसे तुमको मारेंगे तबराक हुमच के, तो तुम्हारे गाल पर जब तबराक लगेगा तो तुम्हारा गाल भी हमारे हाथ पर उतना ही बल से विपरीत दिशा में, हम ऐसे मारेंगे तो तुम्हारा गाल इस पर ऐसे मारेगा। ठीक है, लेकिन मारेगा तो कहता है कि हमेशा एक ही वस्तु पर लगे होने चाहिए, एक वस्तु से संभव नहीं है। अपने आप को कौन मारेगा भाई?
भिन्न भिन्न वस्तुओं पर लगे होंगे, हमेशा भिन्न भिन्न वस्तुओं पर लगे होने चाहिए, हमेशा हमेशा भिन्न भिन्न वस्तुओं पर लगे होने चाहिए, का परिणाम बराबर होना चाहिए किंतु उनकी दिशा समान होनी चाहिए। नहीं, भिन्न भिन्न वस्तु पर लगेगा, परिणाम बराबर होगा, दिशा भी समान होगा। हम मारेंगे वही दिशा में वो अपना गाल को मारेगा तो गर्दन उसका टेढ़ हो जाएगा। तो हमेशा दो वस्तु की आवश्यकता होती है और वो दोनों भिन्न भिन्न वस्तु होने चाहिए। हम किसी को मार रहे हैं, हम किसी पर लगा रहे हैं तो वो दूसरा वस्तु होगा, हम एक अलग होंगे। ठीक है, तो ये आपका न्यूटन का तीसरा नियम कहता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन को पढ़िए। अगला क्वेश्चन क्या कहता है आपके सामने, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, जरा सा उस क्वेश्चन को पढ़िएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने क्या कहता है, कहता है कि किसी वस्तु को किसी मीनार की चोटी से गिराया जाता है, इतना मीटर दिया हुआ है, यानी आपका ये कितना दिया हुआ है, इतना मीटर दूरी तक गिरने में उसे कितना समय लगेगा, इतना मीटर दूरी तक गिरने में उसे कितना समय लगेगा, वही आपको पूछा जा रहा है। तो कहता है कि मीनार की चोटी से वस्तु को गिराया जाएगा तो उसका स्पीड क्या होगा, जीरो होगा। उसका स्पीड क्या होगा, जीरो होगा। डिस्टेंस वो कितना कवर करता है, तो 4.9 मीटर वो कवर करता है। ठीक है, तो समय कितना लगेगा, तो फटाफट बताइएगा समय कितना लगेगा, जल्दी बताइए समय कितना लगेगा। एक लाइन का क्वेश्चन है, ज़्यादा कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है। एस दिया हुआ है, यू दिया हुआ है, वस्तु को गिराना है तो क्या होगा, वस्तु को गिराना है, मान लो यार या ये मीनार है, ऐसे करके यहाँ से वस्तु को फेंकता है ऐसे करके, तो नीचे की ओर लगेगा तो जी भी लगेगा, तो जी कितना लगेगा, जी के दिशा में ही लगेगा तो 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर जी लग जाएगा। तो आपको टी निकालना है तो फॉर्मूला क्या होता है, एस प्लस यू टी, आ उसी दिशा में लग रहा है जिस दिशा में जी लग रहा है, तो U T plus half G T square ये हो जाएगा। यू तो आपका जीरो है, तो यू आपका जीरो हो गया, यानी क्या ये जीरो आ गुने टी आ प्लस क्या हाफ जी के जगह पर क्या 9.8 आ गुने क्या टी स्क्वायर, और एस बराबर कितना दिया हुआ है 4.9 दिया हुआ है। यहाँ से सॉल्व कर लो, फटाक से सॉल्व करो इसको, इधर क्या इधर ही सॉल्व करो, इधर पेज इधर है जगह खाली, ऐसे सॉल्व कीजिएगा तो क्या आ जाएगा टी स्क्वायर बराबर ये कितना कट जाएगा तो 4.9 से ही कटिए जाएगा, अब 4.9 ही 4.9 से कट जाएगा, यानी टी बराबर क्या हो जाएगा रूट अंडर वन, कितना आएगा एक सेकेंड, यानी कितना देर लगा तो एक सेकेंड उसको लगा, कितना देर लगा तो मात्र एक सेकेंड उसको लगा उस वस्तु को ऊपर से नीचे गिरने में। ठीक है, यहाँ से हम फेंके थे जिस दिशा में जी था, दूरी कितना तय किया तो 4.9 दिया हुआ था, स्पीड इनिशियल जीरो था, जी आपका 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लग रहा था, एस बराबर U T half A T square, S आपका 4.9 था, यू आपका जीरो था, टी लगा दिए वन बाई टू, टी जी के जगह पर 9.8 डाले, सॉल्व कर दिए, फटाफट जो आंसर आना था वो आ गया। ठीक है, इतना कुछ के बाद, इतना क्वेश्चन करने के बाद एक थैंक यू तो बनता है, ठीक है। तो आप लोग बेसिकली जिस हिसाब से हम प्रिपरेशन करवा रहे हैं, लंबा समय दे रहे हैं सोचने समझ का, बहुत सारे कॉन्सेप्ट 75 लेक्चर बेटा दे चुके हैं, 75 लेक्चर मायने रखता है, 75 लेक्चर। हम लोग ऐसा लोग वैसे और बहुत सारे लोग पढ़ाते हैं, उनका क्वालिटी टैलेंट देखिएगा, यहाँ देखिएगा आपको कहीं ना कहीं नज़र आएगा, दोनों में अंतर नज़र आएगा। बहुत सारे कंटेंट जो हम अलग से डिलीवर कर रहे हैं, वहाँ से आप कॉन्सेप्ट को गेन कीजिए। अब हम मॉर्निंग के टाइम में, इवनिंग के टाइम में, दोपहर के टाइम में बहुत सारे कंटेंट आपको देते हैं, एटॉमिक स्ट्रक्चर का कंटेंट दे रहे हैं, ये सब भी आप देखते रहिए, आपके सिलेबस का ही हिस्सा है, बाहर नहीं जाएगा। जो बच्चे परीक्षा दे चुके हैं वो भी इसको देखेंगे, उनका सारा चीज़ रिवाइज होगा। अच्छा एग्जाम नहीं गया होगा, हो सकता है और भी जो कंपटीशन अगले साल किसी कंपटीशन को फेस कीजिएगा तो उसमें बेटा यही सब रहेगा। कॉन्सेप्ट तो पहला दूसरा चौथा, यूपीएससी के एग्जाम में भी तो नौवें दसवां का कॉन्सेप्ट पूछता है, बीपीएससी में नौवें दसवां का पूछता है, तो बार बार रिवाइज करते रहोगे तो टोटल चीज रिवाइज हो जाएगा, तो कल के डेट में आप ही को बेनिफिट मिलेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं लंच ब्रेक को ख़त्म करते हुए। अब कहता है कि किसी लोहे की छड़ को, छड़ का ताप कितना बढ़ाया जाए ताकि उसकी लंबाई 0.5% से बढ़े। अब कहता है कि लोहा को गर्म करना है, तुम लोग जानता है कि लोहा जो पुराना आपके घर में पड़ा होता है उसको लोहार के पास ले जाता है, लोहार उसको क्या करता है, कोयला में डाल के मार हुक्कर मार हुक्कर पूरा लाल तक गर्म कर देता है, मार हथौड़ी से मार मार के उसको क्या कर देता है, लमार देता है। हंसुआ, खुरपी, कोदारी, फरसा, गरसा, तलवार जो बनाना होता है, चाकू, पेचकस जो आपको बनवाना होता है, जिस आकृति में होता है पीट पीट कर उसको सीधा करके उस आकृति का रूप दे देता है। तो आपको यहाँ पर कहता है कि लोहा को कितना तापमान तक गर्म किया जाए ताकि वो 0.5% उसका लंबाई बढ़ जाना चाहिए। पहले एक मीटर था तो अब कितना हो जाएगा, एक मीटर का 0.5% यानी 1.05 मीटर लमर जाए, यानी 0.5 मीटर वो बढ़ जाए। वही पूछ रहा है, कहता है कि लोहे के नमूना के लिए दस गुने दस पे पावर माइनस छः पर कूलम आपको हीट दिया गया है। क्या करेंगे, कैसे बनाएंगे, जरा सा सोचिए। बहुत ही खूबसूरत और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मेरे ख्याल से तो अच्छा क्वेश्चन है। लंबाई में भिन्नांक परिवर्तन कितना का हुआ, जरा सा ये देखिएगा। लंबाई का भिन्नांक परिवर्तन पहले निकाल लेते हैं, उसके बाद फॉर्मूला लगा देंगे। लंबाई का भिन्नांक परिवर्तन, भिन्नांक परिवर्तन कितना होगा, तो भिन्नांक परिवर्तन क्या, डेल एल बट्टा एल, यानी पहले क्या कहता है प्रतिशत में, यानी हंड्रेड परसेंट पहले था एक सौ, आ इसमें बदलाव कितना का हो गया जीरो पॉइंट फाइव, तो जीरो पॉइंट फाइव बट्टा एक सौ यानी क्या एक बट्टा पाँच दूनी दस, वन बट्टा दो सौ भाग, यानी वन बट्टा दो सौ भाग ये लोहा क्या हो गया है, तो वन बट्टा दो सौ भाग आपका लमर गया, वन बट्टा दो सौ भाग आपका लमर गया लोहा। अब कहता है ताप में आवश्यक परिवर्तन क्या होगा, वो निकाल देते हैं और दोनों को बराबर कर देते हैं। ताप में आवश्यक परिवर्तन क्या होगा, तो जो हमको तापमान में परिवर्तन करना है तो मान लेते हैं ताप में आवश्यक परिवर्तन जो होगा वो कितना होगा, तो डेल टी डिग्री सेल्सियस मान लेते हैं। ताप में आवश्यक परिवर्तन क्या हो गया, डेल टी डिग्री सेल्सियस हो गया। अब दोनों को कंपेयर कर दीजिए कि इतना बढ़ाना है तो इतना हमको दिया गया है, यानी अल्फा बराबर क्या, डेल टी अल्फा बराबर डेल एल बट्टा एल बट्टा डेल टी हो गया, ठीक है। और अल्फा का मान आपको दिया गया है, अल्फा का मान क्या दिया गया है आपको क्वेश्चन में दिया गया है, डेल टी आपको निकालना है तो फटाक से निकाल दीजिए। अल्फा बराबर डेल एल बट्टा एल अब बट्टा डेल टी, तो ये आपको अल्फा का मान ये दिया गया है, ये आपको अल्फा का मान है, तो अल्फा बराबर डेल एल बट्टा एल आ बट्टा क्या डेल टी। अब हमको निकालना क्या है तो डेल टी, तो डेल टी बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ से डेल टी को इधर ले आए तो यहाँ से क्या होगा डेल एल आ बट्टा एल आ बट्टा क्या हो जाएगा तो अल्फा हो जाएगा। यहाँ से सॉल्व कीजिए तो डेल एल बट्टा एल का मान क्या है वन बट्टा दो सौ, तो दो सौ को नीचे ले लीजिए। आ गुना में कितना दिया हुआ है दस गुने दस पे पावर माइनस छः दिया हुआ है। अब इसको सॉल्व कीजिएगा तो यही आपको डेल टी टेम्परेचर में परिवर्तन आ जाएगा। तो कैसे सॉल्व कीजिएगा तो तीन शून्य ऊपर चला गया तो ऊपर में क्या आ गया एक हज़ार, तीन शून्य यहाँ पर तीन गो प्लस तीन गो माइनस, तीन गो प्लस कट गया, तीन गो माइनस ऊपर, अब बट्टा दो कट के कितना आ गया तो पाँच सौ, पाँच सौ डिग्री सेल्सियस तक आप गर्म कर दीजिएगा। कितना डिग्री सेल्सियस, 500 डिग्री सेल्सियस लोहा को आप गर्म कर दीजिएगा तो लोहा का लंबाई जितना था उसका 0.5 परसेंट बढ़ जाएगा। 500 डिग्री सेल्सियस पर लोहा को गर्म कर दीजिएगा, जब उसके अल्फा का मान ये होगा तब आपको कितना से बढ़ जाएगा, 0.5 प्रतिशत से लंबाई बढ़ जाएगा। ठीक है, बहुत ही खूबसूरत, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। इसको छापिए, फटाफट छापिए, इसको कॉपी में छापने में कमी नहीं कीजिए, फटाक से लिखिए। लिखने का चीज़ है, छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं लेकिन बहुत घातक चीज़ है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि जाड़े के समय किसी स्थान का ताप माइनस, हाँ ठंडा के समय में क्या होगा, तापमान कम होगा तब न रज्जी रजाई कंबल चद्दर सब टोपी नहीं चश्मा सूट बूट सब जितना होता है सब लाद लेते हैं शरीर पर, काहे कि तापमान कम लगे नहीं। लेकिन जम्मू कश्मीर में जिसको आदत होता है, देखो हमारे सैनिक भाइयों को देख लो, जो इतने इतने माइनस टेम्परेचर पर कहाँ कहाँ रहते हैं, ना खाने का व्यवस्था है, ना सोने का व्यवस्था है, किसी चीज़ का व्यवस्था नहीं है, फिर भी वो वहाँ टॉयलेट करते हैं, एडजस्ट कर रहे हैं। तो हमारे देश के रक्षा के लिए तो कुछ वो सब यहाँ आएंगे तो यहाँ का ठंडा कुछ बुझाएगा नहीं बुझाएगा। हमारा वैसे भी बिहार का जलवायु क्या है, शीत बसंतीय जलवायु है, शीत उष्मीय जलवायु है। यहाँ उष्मा भी पड़ता है, शीत भी पड़ता है, बसंत भी पड़ता है, सारा मौसम कंबाइंड है। सब चीज़ का आनंद हम लोग उठाते हैं आराम से। गर्मी के टाइम में पूरा गर्मी का आनंद उठाते हैं, ठंडा के टाइम में ठंडा का, बसंत के टाइम में बसंत का, वर्षा के टाइम में वर्षा का। नहीं, बहुत अच्छा क्लाइमेट हमारे यहाँ का है भाई, मानना पड़ेगा। क्वेश्चन क्या कहता है, जाड़े के समय में किसी स्थान का तापमान माइनस पचास है, यह तापमान फ़ारेनहाइट में, तो बड़ा आसान फॉर्मूला होता है, एफ माइनस थर्टी टू और बट्टा एक सौ अस्सी अब बराबर क्या हो जाता है, बराबर आपका हो जाता है सी या बट्टा कितना, एक सौ डिग्री सेल्सियस। इसी को सॉल्व कर देते हैं हम लोग तो बड़ा सिंपल आता है कहानी। वो सिंपल कहानी क्या आएगा, तो आपको टेम्परेचर दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, टेम्परेचर आपको ऑलरेडी दे रखा है, तो उस टेम्परेचर जो दिया है उसके वैल्यू को पुट कीजिए। फ़ारेनहाइट में निकालना है तो F minus thirty two upon one eighty, ये कितना दिया हुआ है माइनस पचास डिग्री सेल्सियस, अब बट्टा कितना एक सौ। अब इसको सॉल्व कर दीजिए तो पचास से काट दीजिए तो दो बार में कटिएगा, दो से काटो तो नब्बे बार में ही कट गया, दो से इधर मल्टीप्लाई करो तो क्या आ गया टू एफ माइनस सिक्सटी फोर, अब बराबर इसको इधर लाइएगा तो क्या होगा माइनस नाइन्टी हो जाएगा। अब यहाँ से टू एफ बराबर क्या हो जाएगा माइनस नाइन्टी, तो माइनस नाइन्टी डिग्री सेल्सियस अब प्लस सिक्सटी फोर डिग्री सेल्सियस, तो क्या आ जाएगा सिक्सटी फोर इसमें जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा सोलह, सोलह की छब्बीस, सोलह की छब्बीस क्या आ जाएगा भाई माइनस फिफ्टी बट्टा इतना बराबर क्या, दो से काटेंगे तो नब्बे दूनी एक सौ अस्सी हो जाएगा, ये माइनस ये आ जाएगा, इसको इधर ले जाएंगे तो प्लस आपका, अच्छा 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 दो तो कटिएगा, एक मिनट एक मिनट, यहाँ गलती कर दिए हैं, दो जब काट दिए तो दो से गुना काहे कर दिए, वही तो कह रहे हैं कि कहीं गड़बड़ है, इतना ज़्यादा बढ़ घट रहा है। तो क्या आ गया भाई, क्या आ गया, अब यहाँ पर क्या आया F minus thirty two is equals to minus नब्बे। अब यहाँ से एफ बराबर क्या हो गया माइनस नब्बे आप प्लस बत्तीस, दोनों को जोड़ दीजिए तो माइनस अंठावन डिग्री सेल्सियस, क्या आ गया माइनस अट्ठावन डिग्री फ़ारेनहाइट ना, अंठावन डिग्री फ़ारेनहाइट आपका टेम्परेचर आ गया, अंठावन डिग्री फ़ारेनहाइट आपका क्या आ गया टेम्परेचर आ गया। कौन सा ऑप्शन, तो this is the correct option, minus fifty eight degree Fahrenheit. तो ये भी आपका बहुत ही आसान क्वेश्चन था, लेकिन बहुत अच्छा क्वेश्चन था। अब कहता है निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है, गलत स्टेटमेंट दिया हुआ वही ढूंढना है। कहता है कार्य और उष्मा, वर्क और हीट में कोई संबंध नहीं है, बिल्कुल सही चीज है।
कोई संबंध नहीं है। कथन सही है कि गलत है? तो कथन आपका गलत है। कार्य और ऊष्मा में होता है संबंध नहीं। कहता है कि कार्य और ऊष्मा आपस में संबंध आपस में संबंध नहीं है, तो आपस में संबंध कार्य और ऊष्मा का संबंध बिल्कुल आपस में नहीं होता है। नहीं, आपस में संबंध होता है, नहीं होता है वो गलत था, ये सही है। घर्षण कार्य तो कौन सा ऑप्शन हो गया? बी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है ध्वनि तरंग का वेग सबसे अधिक किसमें होगा? तो बेटा देखो, साउंड को ट्रेवल करने के लिए, ध्वनि को एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? तो मटेरियल मीडियम की आवश्यकता होती है। मटेरियल मीडियम की आवश्यकता होती है। हमारे हवा में वैक्यूम में, वैक्यूम में क्या होता है, वहाँ पर पार्टिकल्स नहीं पाए जाते हैं, मीडियम नहीं होता है, तो ध्वनि एक जगह से दूसरे जगह जाता है, नहीं जाता है, वहाँ वो ट्रेवल नहीं कर पाता है वैक्यूम में। लेकिन वही दूसरे जगह अगर लिक्विड में जाइएगा तो लिक्विड में मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के करीब होते हैं। जब हम बोलते हैं तो जैसे मान लो कि बहुत सारे मॉलिक्यूल्स आपको यहाँ पर दिए गए हैं ऐसे ऐसे, ठीक है, और यहाँ से अगर साउंड आप निकालिएगा, बोलिएगा, तो ये इसको पुश करेंगे, कंप्रेस करेंगे, कंप्रेशन रेयरफैक्शन के कारण एक दूसरे से दूर भागता है। तो जिस दिशा में माइक या हॉर्न को लगाया जाता है उस दिशा में ज़्यादा दूर तक आवाज़ जाता है, विपरीत दिशा में कम दूरी जाता है, आवाज़ फैलता है तो साइड में भी सुनाई देता है। तो आवाज़ को, ध्वनि को एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए मटेरियल मीडियम की आवश्यकता होती है, और वो मटेरियल मीडियम जो होगा जब तक नहीं रहेगा, मटेरियल मीडियम जितने करीब होंगे, जैसे मान लो आदमी को लाइन में लगा दो और सबके बीच में पच पच फीट का दूरी दे दो, तो एक आदमी को मारेगा पीछे से एक लाख, तो वो दूसरे पर गिरेगा, तब वो तीसरा पर गिरेगा, तो टाइम लगेगा ना। और सबको सटा के मार दो, एक लात मारेगा सब चिपका हुआ तो एक के बार सब गिरेगा। तो पहले पहले पीछे हम पीछे वाला को मारे थे तो तुरंत आगे वाला कब गिरा, जब एक दूसरे से सब चिपका हुआ था। तो यहाँ पर भी जब किसी भी पदार्थ के जो अणु होंगे वो एक दूसरे से चिपके हुए रहेंगे तो साउंड तेजी से ट्रेवल करेगा। तो आपको सबसे ज़्यादा ध्वनि किस में होगा, ठोस में होगा। जैसे हम एक एग्जाम्पल आपको देते हैं, वैसा कीजिएगा नहीं। वैसा जैसे ट्रेन किसी पटरी पर आ रही है तो ट्रेन जब हॉर्न बजाएगा तो हॉर्न बजाता है तो वो एयर के माध्यम से आपके कान तक पहुंचता है, वो आवाज़ नहीं सुनाई देगा। लेकिन पाँच किलोमीटर पहले रहेगा, जिस पटरी पर आएगा वहाँ कान लगा लेगा तो पटरी पर पता चलेगा कि ट्रेन आ रहा है, वो आवाज़ आपको सुनाई देगा। क्योंकि सॉलिड में उसका स्पीड ज़्यादा होता है, छप्पन सौ के करीब होता है, लिक्विड में उससे कम होता है, गैस में बिल्कुल उससे कम होता है, और जब गैस नहीं रहेगा तो वहाँ स्पीड नहीं होता है। ठीक है, तो ये आपका कहानी था। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है एक तरंग दिया गया है, यानी एक आपका वेव दिया गया है जिसका फ्रीक्वेंसी आवृत्ति आपका क्या दिया हुआ है, म्यू का मान कितना दिया हुआ है, चार सौ हर्ज आपका दिया हुआ है, और लेमडा का मान क्या दिया हुआ है, आठ दिया हुआ है। लेमडा का मान क्या दिया हुआ है, आठ दिया हुआ है। तो कहता है कि तरंग का वेग क्या होगा, तो तरंग का वेग क्या होगा, तो तरंग का वेग निकालिए, हमको तो दिखाई दे रहा है, बहुत आसान क्वेश्चन है, फटाफट निकालिए। इन तीनों के बीच में रिलेशन दिखाइए, क्या रिलेशन होता है।
फटाफट रिलेशन दिखाइएगा क्या होगा। एन बराबर 400 दिया हुआ है, म्यू का मान निकालना था बेटा। एन बराबर 400 दिया हुआ है, म्यू का मान एन दिया हुआ है 400, एन कितना दिया हुआ है 400, म्यू का मान निकालना है, एन दिया हुआ है 400 और म्यू का मान निकालना है तो म्यू बराबर क्या होता है, म्यू बराबर क्या होता है एन गुने लेमडा, तो एन कितना है 400 और म्यू कितना, लेमडा कितना है 8, तो 800 कितना हो जाएगा 3200, म्यू का मान कितना हो जाएगा 3200, म्यू का मान कितना हो जाएगा 3200। This is your answer. ये भी आपका बहुत ही सिंपल और बहुत बेहतरीन क्वेश्चन था, नो डाउट कि क्वेश्चन आपके खराब थे, क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे क्वेश्चन थे। फटाफट बना लीजिएगा। कैसा लगा क्वेश्चन, कैसा लग रहा है, बहुत आनंद आ रहा होगा, बहुत अच्छे अच्छे छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं। अब कहता है अंतरिक्ष में रॉकेट, अंतरिक्ष में यानी स्पेस में आपका क्या होता है कि रॉकेट में गतिशील व्यक्ति है। भाई रॉकेट में जब आदमी बैठेगा तो रॉकेट जब देखता होगा, हम एक कहानी सुनाते हैं तुम लोग, तुम लोग देखता होगा बहुत आदमी को चक्कर आता है, बहुत आदमी को क्या आता है चक्कर आता है, गाड़ी में बैठेगा तो वोमिटिंग वोमिटिंग सब कर देगा। का है, का है कि गाड़ी जब चलता है तो वो भी गतिशील हो जाता है, गाड़ी जब चलता है तो वो भी गतिशील हो जाता है। बहुत बुजुर्ग लोग को बैठाएगा ट्रेन पर या बस उस पर ले जाएगा तो ट्रेन आप बस से उतरेंगे तो चक्कर आके ऐसे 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 तलमलाते रहेंगे, तलमला के उंगरा जाते हैं। नहीं का है, उनका माथा घूमते रहेगा। रात में सोएंगे तो कहेंगे लगेगा जैसे कि ट्रेन पर सूत के यात्रा कर रहा है लोग, वैसा अनुभव होता है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा भी साइंस के इफेक्ट के कारण होता है, Physics के कारण होता है। तो काहे होता है? तो कहता है अंतरिक्ष में रॉकेट गतिशील व्यक्ति में, गतिशील व्यक्ति में यानी अंतरिक्ष में रॉकेट गतिशील है तो व्यक्ति में क्या होगा, गतिज ऊर्जा होगा। यानी व्यक्ति भी रॉकेट में बैठा हुआ है तो व्यक्ति भी तो गतिशील है, ठीक है। तो व्यक्ति में भी कौन सा ऊर्जा होगा, गतिज ऊर्जा होगा। मास उसके पास सही है, जिस वेलोसिटी से रॉकेट उड़ रहा है उस वेलोसिटी से वो उड़ रहा है, तो काइनेटिक एनर्जी उसके पास हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि 80 किलोग्राम यानी 80 किलोग्राम का कोई मनुष्य 20 सीढ़ी 40 सेकेंड में चढ़ जाता है। यानी मास आदमी का कितना दिया हुआ है तो 80 किलो दिया हुआ है, 80 केजी आपका मास दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ रहा है। अब 20 गो सीढ़ी आदमी चलता है, 20 गो सीढ़ी आपको आदमी चलता है 40 सेकेंड, तो टाइम कितना दिया हुआ है तो 40 सेकेंड दिया हुआ है। 40 सेकेंड में 20 सीढ़ी को 40 सेकेंड में चढ़ जाता है और प्रत्येक सीढ़ी का ऊंचाई इतना है, तो आदमी हाइट कितना चढ़ा होगा भाई, 20 सीढ़ी चढ़ता है, एक सीढ़ी 20 सेंटीमीटर का है तो 20 गुने 20 इतना ऊंचाई आदमी चढ़ गया होगा, यानी 400 सेंटीमीटर आदमी ऊंचाई ऊंचाई चढ़ा होगा। तो जीरो पॉइंट कितना हो जाएगा, 400 बट्टा एक सौ, यानी 4 मीटर वो आदमी चला है। कितना मीटर चला, तो आदमी 20 सीढ़ी चढ़ा, एक सीढ़ी 20 सेंटीमीटर का है, तो इतना सेकेंड में वो कितना मीटर चढ़ गया, तो 4 मीटर आदमी चढ़ गया। अब आपसे पूछ क्या रहा है, तो पूछ रहा है आपका शक्ति, पावर पूछ रहा है। तो पावर बराबर क्या होगा, डब्लू बाई टी, तो वर्क डन बट्टा टाइम, तो वर्क डन बट्टा टाइम, तो वर्क डन क्या होगा, एम जी एच। वर्क डन क्या हो जाएगा, एम जी एच। निकाल दीजिए, एम जी एच का मान निकालिए वर्क डन का, और उसको टाइम से भाग दे दीजिए। फटाफट सब चीज कीजिए। जी का मान आपको पता है 9.8 लीजिएगा, 10 तो दिया नहीं है क्वेश्चन में, 9.8 आपका जी का मान लीजिएगा। फटाफट इसको सॉल्व कीजिए। हो गया? अरे हुआ कि नहीं हुआ सोना बताओ, हुआ कि नहीं हुआ, हुआ कि नहीं हुआ? नहीं हुआ तो हम डायरेक्ट ही निकाल दे। अब उतना क्या निकालें, P बराबर W बाई टी होगा। W कितना होता है तो एम जी एच, अब बटा कितना हो जाएगा T, तो एम जी एच यानी क्या, मास कितना दिया हुआ है भाई तो 80 किलो, आ जी कितना है तो 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, आ एच कितना दिया हुआ है तो 4 मीटर, आ बट्टा टाइम कितना दिया हुआ है तो 40 सेकेंड। अब इसको उड़ा दो, एगो शून्य बैठा दो, 400 दाही के 100 हो जाएगा, 4 दाही के एगो शून्य एगो शून्य कट गया। अब आपका बचा कितना, तो इसको गुना भाग कर दो, अट्ठी अट्ठी चौंसठ, हाथ में छः, आठ नवा बहत्तर, छः अठहत्तर, ठीक है, इतना बट्टा दस यानी सेवेंटी एट पॉइंट फोर, क्या seventy eight point four watt, seventy eight point four watt यानी क्या हो गया, दिस इज योर आंसर। तो ये भी आपको बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन थे, ये भी आपको क्या है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन था, नो डाउट कि आपका क्वेश्चन खराब था। बहुत खूबसूरत सा लेक्चर, एक छोटा सा लेक्चर था, बिल्कुल आपको पच्चीस बीस से पंद्रह से बीस पच्चीस क्वेश्चन यानी पंद्रह से बीस क्वेश्चन हम लोगों ने हंसते खेलते क्या किया, बहुत निर्धारित समय में आराम से कर लिया। ऐसे ही हम प्रैक्टिस करते रहेंगे क्वेश्चन का तो बहुत आनंद आएगा, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगा। हंसते खेलते मुस्कुराते रहिए, आराम से पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए। ऐसे ही कंटेंट आपको बराबर हम देते रहेंगे जब तक आपका परीक्षा नहीं हो जाता है। कहीं कोई दिक्कत हो तो कमेंट करके बोलिए, सारा टॉपिक अभी भी रेडी है पढ़ाने के लिए, बिल्कुल पढ़ाएंगे, कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। तब तक के लिए best of luck, thank you, wait for the next lecture.